हे एवरीवन, मेरा नाम है अनिल सर और आज हम फिर से इस वीडियो में एक नए तरीके का, एक नए कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन जो कि rationalisation से बिलोंग करता है, उस क्वेश्चन को लेकर के आपके सामने आए हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन में आपसे क्या बोला गया है। कहा गया है कि if both a and b are rational number, find the values of a and b. जैसा कि इस क्वेश्चन में दिख रहा है आपको कि इधर आपको एक एक्सप्रेशन दिया गया है और यहाँ आपको ए और b दिए गए हैं। ए और b जो हैं rational numbers हैं, तो बस उसने यही कहा है कि आप इन ए और b की वैल्यूज़ फाइंड करके दे दीजिए, बाकी कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में। तो आपको इस क्वेश्चन पे इतने पर नज़र रखना है। अगर आपने rationalisation के कॉन्सेप्ट को ठीक से सीखा है, जो कि हमने बहुत अच्छे से आपको सिखाया है, और जिसने नहीं भी देखा है उस वीडियो का जो लिंक है आपको कमेंट सेक्शन में दे दिया जाएगा। तो देखिए इसमें क्या करना है वो उसको हम फटाफट देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसको लिखेंगे अंडर रूट इलेवन। तो rationalisation का कॉन्सेप्ट कहता है कि जो नीचे जो डिनोमिनेटर का जो डिनोमिनेटर दिया होता है, हमें उसके नेगेटिव कॉन्जुगेट, हमें उसके ऑपोजिट कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई और डिवाइड कराना होता है। जैसे कि इधर प्लस है तो हमें माइनस लेकर के मल्टीप्लाई और डिवाइड कराना है। तो हम इसको under root eleven minus under root seven और इधर भी under root eleven minus under root seven. तो ये हमने किया क्यों? ये इसलिए किया कि कोई ना कोई आइडेंटिटी बन जाए और डिनोमिनेटर में तो स्पेशली हमारी ये आइडेंटिटी बन जाए ए प्लस बी और ए माइनस बी की, जो कि बड़े ही ईजिली बन रही है। और ये जो है हम इसको सामने एज इट इज़ लिख देंगे a minus b under root seventy seven. इतना लिखने के बाद और समझने के बाद अब हम आगे बात करते हैं। तो इधर हमारा क्या हो रहा है कि इधर एक आइडेंटिटी बन रही है, इधर जो आइडेंटिटी बन रही है वो बन रही है under root eleven minus root seven का होल स्क्वायर और नीचे a plus b a minus b, यानी कि रूट इलेवन का स्क्वायर माइनस रूट सेवन का भी होल स्क्वायर, और ये एज इट इज़ इस तरीके से लिख देंगे अंडर रूट सेवेंटी सेवन। इस पे आप आइडेंटिटी जब लगाएंगे तो a माइनस बी का जो होल स्क्वायर हमने सीखा था वो था a square minus two a b and plus b square. तो इधर हम वो आइडेंटिटी अप्लाई करने वाले हैं, तो इसको लिखेंगे रूट इलेवन का square minus two a b, तो रूट इलेवन root seven plus b square यानी रूट सेवन का होल स्क्वायर, और नीचे a square minus b square बन ही चुका है। तो हमने क्या सीखा था कि जब हम किसी भी स्क्वायर रूट पे स्क्वायर देखेंगे तो हम उस स्क्वायर रूट को इस स्क्वायर से रिमूव करा देंगे, कैंसिल आउट करा देंगे। तो इधर हमारा इससे ये कैंसिल होकर के सिर्फ इधर इलेवन ही बचेगा, और सिमिलरली इधर क्या बचेगा, सेवन। और इस चीज़ को हम ऐसे लिखते हैं a minus b root seventy seven. ठीक है, अब हम इसको यहाँ लिखने की कोशिश करते हैं। देखिए तो रूट इलेवन का स्क्वायर क्या आएगा, इलेवन आ जाएगा, तो यहाँ हमारा लिख जाएगा इलेवन, और माइनस टू लिखते हैं, माइनस टू, रूट इलेवन और रूट सेवन का मल्टीप्लाई कराएंगे तो क्या आएगा, रूट इलेवन और रूट सेवन का जब आप मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपके इस तरीके से आ जाएगा इलेवन इंटू सेवन। हमने आइडेंटिटी पढ़ी हुई है, root a root b is equal to under root a b, तो उसी प्रॉपर्टी का यूज़ करके हम इधर ये लगाने वाले हैं। तो इधर हम लिखेंगे अंडर रूट सेवेंटी सेवन, और अंडर रूट सेवन का जब स्क्वायर करेंगे तो आपके पास आएगा सेवन, और नीचे तो हम सॉल्व कर ही चुके हैं। इलेवन में से जब आप सेवन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यू विल गेट फोर, और इक्वल में हमारा ये चल रहा था, तो लिखेंगे a minus b under root seventy seven. यहाँ तक आई होप क्लियर हो रहा होगा। तो इलेवन और सेवन को आप कर दीजिए प्लस, तो इलेवन और सेवन को जब आप प्लस करेंगे तो आपके पास आ जाएगा एटीन, और इधर लिख देंगे minus two under root seventy seven, और यहाँ लिख देंगे फोर, और a minus b under root seventy seven. अब आप देखिए ये एटीन है, ये minus two root seventy seven, तो यहाँ से हम टू कॉमन ले लेंगे। टू जब हम कॉमन लेंगे तो हमारा कुछ इस तरीके से बनेगा, कॉमन लेंगे तो यहाँ आएगा नाइन और यहाँ बचेगा only under root seventy seven, और ये रहा हमारे पास फोर, और a minus b under root seventy seven. तो इसको इससे काटेंगे तो टू आ जाएगा। अब आप इसको क्या करिए, इस टू को नाइन के नीचे भी लिखिए और सेवेंटी सेवन के रूट सेवेंटी सेवन के नीचे भी लिखिए। तो हम इसको ऐसे लिखेंगे nine upon two minus one upon two under root seventy seven, a minus b under root seventy seven. यहाँ तक करने के बाद अब इस क्वेश्चन में ट्विस्ट आता है, या ये कह लो कि इंटरेस्टिंग पार्ट यहीं से शुरू होता है। तो यहाँ से आपको करने के बाद क्या करना है, देखिए इधर आपको रूट सेवेंटी सेवन दिख रहा है और यहाँ भी दिख रहा है, यहाँ माइनस है और यहाँ भी माइनस है। तो हम क्या कराएंगे, इधर हम एक चीज़ लिखेंगे ऑन कंपेयरिंग, लिखेंगे ऑन कंपेयरिंग, तो कंपेयर करेंगे तो कंपेयर करने पे क्या होगा कि इस वाले एक्सप्रेशन को आप इसके इक्वल लिख देंगे और इसको आप इसके इक्वल लिख देंगे। तो देखिए कैसे, तो ए की जो वैल्यू है वो तो इजीली निकल के आ रही है कंपेयर कराने पे, a equal to nine upon two, और जब हम इसको इससे कंपेयर कराएंगे तो लिखते हैं minus one upon two under root seventy seven और minus b under root seventy seven. तो आप देखिए माइनस से माइनस कैंसिल होगा और अंडर रूट सेवेंटी सेवन से under root seventy seven cancel हो जाएगा। तो आपके पास b की वैल्यू बड़े ही प्यार से क्या आ जाएगी, वन अपॉन टू, और a की वैल्यू नाइन अपॉन टू। तो इस तरीके से हमें इस क्वेश्चन को करना होता है। आप इसको नोट कर लीजिए और इससे ही रिलेटेड मिलता जुलता क्वेश्चन आपको हम एक होमवर्क में दे रहे हैं, जिससे आप होमवर्क में उसको कर सको और हमें उसका आंसर कमेंट सेक्शन में दे सको। तो आपको हमने एक होमवर्क, होमवर्क क्वेश्चन भी दिया है, तो आप इसको ज़रूर सॉल्व करिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में आंसर ज़रूर लिखिएगा।